हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel A K I T solution में। तो स्टूडेंट्स, हम लोग Libre Office Writer की सीरीज पढ़ रहे थे। इस सीरीज में हम लोगों ने कुछ मेनू कवर कर लिया था, जैसे यहाँ पे फाइल मेनू, एडिट मेनू और व्यू मेनू। तो इन मेनू को हम लोगों ने पहले ही कवर कर लिया है। तो आज हम लोग जो शुरू करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं Insert Menu. तो Insert Menu में देखिए इतने ऑप्शंस दिए गए हैं, इन ऑप्शंस को हम लोग डे बाय डे पढ़ेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले है पेज ब्रेक। तो पेज ब्रेक का मतलब क्या होगा कि ये पेज को ब्रेक करने का काम करेगा। जैसे एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एक वर्ड टाइप कर ले रहा हूँ, एक लाइन टाइप कर ले रहा हूँ, welcome to A K I T solution, welcome to A K I T solution. इसके बाद यहाँ पे मैंने इसी को कॉपी पेस्ट कर लिया, कई बार कॉपी करके मैंने इसको कॉपी पेस्ट कर लिया, ऐसे देखिए, ठीक है। कई लाइनें यहाँ पे हो गई हैं, लगभग पांच लाइन मैंने इसमें टाइप कर लिया। अब सपोज करिए, जैसे मान लीजिए ये लाइन है पहली वाली, हम चाहते हैं इस लाइन के बाद ये सब जो पैराग्राफ थे, जो लाइनिंग थी, वो क्या हो जाएंगे, ये जो लाइनिंग है ये सब लाइनिंग अगले वाले पेज में चली जाएं। जो आपके पास सिर्फ एक पेज है वो दो पेजों में चला जाए। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे कर्सर रख लेंगे लास्ट में और जाएंगे इंसर्ट में और पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे। जैसे ही पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये जो लाइन आपकी थी सिर्फ सिंगल, वह एक लाइन बची, बाकी उसके नीचे डॉक्यूमेंट ब्लैंक हो गया है। यहाँ पे अगर आप देखें तो बचा हुआ जो लाइन था, पैराग्राफ था, वो कहाँ चला गया, अगले लाइन में चला गया। तो उसी तरीके से अगर आप जो है चाहते हो, जैसे मान लीजिए अब यहाँ पे आपके पास दो पेज हो गए हैं, तो यहाँ से अगर हमको कोई और पेज ब्रेक करना है लास्ट से, तो इसको हम कर्सर लास्ट में रख लेंगे और इंसर्ट में जाएंगे, पेज ब्रेक पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे, देखिए हमारे पास एक नया पेज आ गया। तो इस तरीके से पेज ब्रेक के माध्यम से आप अपने डॉक्यूमेंट में अनेक पेज जो है इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अगला ऑप्शन। अगला ऑप्शन इसमें जो आपका दिया गया है मोर ब्रेक करके दिया गया। मोर ब्रेक का मतलब क्या होगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम चलते हैं मोर ब्रेक पे, तो इसमें पहला है insert manual row break. Insert manual row break का मतलब क्या होगा कि ये रो को ब्रेक करेगा। जैसे आप देख रहे हो कि ये सब जो रो हैं, इन रो को अगर हमको ब्रेक करना हो तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, रो ब्रेक करना है। जैसे मान लीजिए यहाँ से एंड से हम चाहते हैं कि इसके बाद जो सारी चीज़ें लिखी गई हैं वो अगले लाइन में चली जाएं, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, कर्सर यहाँ रख लेंगे, इंसर्ट पे जाएंगे, मोर ब्रेक पे जाएंगे और यहाँ से जो ये वाला ऑप्शन है आपका इंसर्ट मैनुअल रो ब्रेक, इस पर क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, इसके बाद जितनी भी लाइन थी वो लाइन क्या हो गई, अगले वाले लाइन में ऐड हो गई है, चली गई है। यहाँ पे ये लाइन पूरा ब्लैंक हो गई है। तो इस तरीके से आप किसी भी लाइन को क्या कर सकते हो, ब्रेक कर सकते हो।
नेक्स्ट अगला ऑप्शन आपका है इसमें कॉलम ब्रेक। कॉलम ब्रेक का मतलब क्या होगा, ये कॉलम को ब्रेक करेगा। जैसे अगर मैं आपको इस डॉक्यूमेंट को दिखाऊं तो ये डॉक्यूमेंट पूरा एक कॉलम से बना हुआ है। अगर इसको हम मल्टीपल कॉलम में कन्वर्ट कर दें तो ये ऑप्शन आपका वर्क करेगा। तो यहाँ पे हम चलते हैं, इसको मल्टीपल कॉलम में कन्वर्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा फॉर्मेट में, इसके बाद जाना पड़ेगा कॉलम्स में। जैसे कॉलम्स में जाएंगे तो यहाँ पे जो आपके सामने आ रहा है कॉलम, तो जितने भी कॉलम में इसको बढ़ा बढ़ाना है यहाँ से आप उसको क्या कर देंगे, बढ़ा देंगे। तीन कॉलम, चार कॉलम, दो कॉलम, जैसे भी आपकी रिक्वायरमेंट हो। इसके बाद आप ओके कर दीजिए। अब देखिए आपका यही डॉक्यूमेंट जो है अब तीन कॉलम में क्या हो गया है, डिवाइड हो गया है। ठीक है, तो इस तरीके से हम जो है कॉलम को ऐड कर सकते हैं। देखिए हमारा कॉलम तैयार है। अब अगर हम इसको कर्सर की बात करें, देखिए तो ये जो लाइन है या ये जो कॉलम है, ये कॉलम इसी के लिए है। अगर जब तक ये कॉलम भरेगा नहीं, आप इसमें पूरा टाइप नहीं कर लोगे, तब तक आपका अगले कॉलम में नहीं जाएगा। देखिए कर्सर मैं लेके जा रहा चाह रहा हूँ, प्रयास कर रहा हूँ, वो क्लिक ही नहीं होने दे रहा है इस कॉलम में। ठीक है, तो ये तभी पॉसिबल होगा जब आपका क्या होगा, कॉलम ब्रेक होगा। चलिए मान लीजिए कर्सर हम नीचे रख लेते हैं। इसके बाद हम जाएंगे यहाँ पे इंसर्ट में, मोर पे जाएंगे, यहाँ पे है इंसर्ट कॉलम ब्रेक, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए हमारा कर्सर कहाँ चला गया, अगले वाले कॉलम में चला गया। ठीक है, तो इस तरीके से हम कॉलम को ब्रेक कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शंस की तरफ देखते हैं। तो इससे पहले हम लोग इसको थोड़ा नॉर्मल कर लेते हैं, कॉलम में जा करके इसको वापस वन कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगला ऑप्शन है इसका मैनुअल ब्रेक। मैनुअल ब्रेक क्या होगा, यहाँ पे अगर मैं इस पे क्लिक करूं तो देखिए जो अभी आपने ऑप्शंस देखा हुआ था लाइन ब्रेक करने का, कॉलम ब्रेक करने का और पेज ब्रेक करने का, वही तीनों ऑप्शंस आपका यहाँ भी शो कर रहा है, जो ऑप्शन अभी आपका वहां पे शो कर रहा था ऊपर मेनू में। ठीक है ना, तो नेक्स्ट हम लोग अगले ऑप्शंस की तरफ चलते हैं और देखते हैं अगला ऑप्शंस क्या है। अगला ऑप्शन इसमें दिया गया है इमेज, यानी अगर आप इस पे काम कर रहे हो Libre Office Writer पे और आपको आवश्यकता पड़ गई किसी इमेज की, इमेज लगाना है आपको इस डॉक्यूमेंट में, तो इसके लिए आप क्या करोगे, इंसर्ट पे जाओगे, इमेज पे यहाँ पे देखिए इमेज लिखा हुआ है, इस इमेज पे क्लिक करना। जैसे इमेज पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये इंसर्ट इमेज का एक बॉक्स आ गया है। यहाँ पे आप उस इमेज पे जाइए जिस इमेज को आपको लेना है। तो मान लीजिए हमने इसको इंसर्ट करा लिया, ये मेरा एक इमेज क्या हो गया, इंसर्ट हो गया। ठीक है, यहाँ पे आ गया। अब अगर मैं इस इमेज को सेलेक्ट करूं तो देखिए इस इमेज से रिलेटेड ये उसकी प्रॉपर्टी खुल के आ रही है। ठीक है, क्या खुल के आ रही है, उसकी प्रॉपर्टी, यानी उस इमेज से रिलेटेड और इस टेक्स्ट से रिलेटेड कुछ ऑप्शंस यहाँ पे आपको एडवांस में मिल रहे हैं। तो अगर मैं इसके एडवांस ऑप्शंस की बात करूं तो यहाँ पे देखिए अगर हम जाते हैं सबसे पहले नन पे क्लिक करते हैं तो ये तो देखिए आपका इमेज ऊपर आ गया और आपका जो टेक्स्ट है वो कहाँ पे शो कर रहा है, नीचे शो कर रहा है। उसी तरीके से इसमें अगला जो ऑप्शन है पैरेलल, इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो आपका जो टेक्स्ट है और जो आपका इमेज है वो पैरेलल में शो कर रहे हैं। नेक्स्ट अगले ऑप्शन पे अगर क्लिक करें ऑप्टिमल पे, तो ऑप्टिमल पे अगर आप क्लिक करते हो देखिए इमेज एक साइड हो जाता है आपका, यहाँ से आपका शुरू हो जाता है पैराग्राफ वगैरह लिखना, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस आप लोग क्या करिएगा, एक बार चेक कर लीजिएगा किस ऑप्शन से क्या हो रहा है। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले ऑप्शंस की तरफ यहाँ पे। तो अगला ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है चार्ट के बारे में, यानी अगर आप चाहते हो कि अपने Libre Office Writer में चार्ट को इंसर्ट कर दिया जाए तो यहाँ से आप चार्ट भी क्या कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे नीचे हम चलते हैं थोड़ा सा, ठीक है, और यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक चार्ट को इंसर्ट करते हैं। देखिए चार्ट हमारा क्या आ गया, इंसर्ट हो गया है, ठीक है। तो ये चार्ट अगर आपका इंसर्ट हुआ है तो यहाँ पे देखिएंगे अगर आप ये, तो इसमें इसकी फॉर्मेटिंग कुछ आ रही है चार्ट से रिलेटेड। तो यहाँ से अगर चार्ट से रिलेटेड कुछ फॉर्मेटिंग वगैरह आपको करनी है तो आप यहाँ पे उन ऑप्शंस पे क्लिक करके आप कर सकते हो। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो चार्ट का टाइप बताएगा कौन सा चार्ट आपको लेना है। इस वाले ऑप्शंस पे अगर हम क्लिक करें तो चार्ट का एरिया ऑलरेडी दिया है, यहाँ से उसका बॉर्डर वगैरह आप दे सकते हो, कैसा चाहिए एरिया वगैरह, ट्रांसपेरेंसी वगैरह सेट कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे चार्ट की वॉल जो है, इस वॉल पे आप काम कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम इस पे डेटा टेबल पे क्लिक करें तो यहाँ पे देखिए जो डेटा हमारे सामने आया हुआ row one, row two, row three, row four का, वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो अगर आप चाहते हो कि इस कैटेगरी को क्या कर दिया जाए, चेंज कर दिया जाए, उसको अपने अनुसार आप बनाना चाहते हो तो इसको भी आप क्या बना सकते हो, अपने अनुसार बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू आप दे सकते हो, जो भी वैल्यू आपको देनी होगी। नेक्स्ट इसको बंद करते हैं। अगला है इसी में देखिए टाइटल्स, अगर आपको टाइटल्स ऐड करनी है चार्ट पे तो यहाँ पे आप टाइटल भी ऐड कर सकते हो, ऊपर टाइटल यहाँ पे आ जाएगा। उसी तरीके से अगला है लीजेंड ऑन और ऑफ करना हो, यानी लीजेंड मतलब क्या होगा कि इस साइड जो आप देख रहे हो, ये राइट साइड में ये वाला जो एरिया आपका आ रहा है ये लीजेंड कहलाता है। अगर ये लीजेंड शो कराना है तो ठीक है, नहीं शो कराना है तो आप क्या करेंगे, इस वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देंगे, यहाँ से लीजेंड क्या हो जाएगा, हट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे लीजेंड का ऑप्शन आपका आता है, अगर आपने लीजेंड ऑन किया हुआ है तो यहाँ से लीजेंड का ऑप्शन आएगा, लीजेंड से रिलेटेड सेटिंग आएंगी, जैसे उसका बॉर्डर अगर देना हो, एरिया देनी हो, ट्रांसपेरेंसी देनी हो, तो ये सब आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी इसकी डिटेल जो होंगी आपके चार्ट की, वो हम लोग अगले सॉफ्टवेयर में यानी कैल्क में अच्छे से पढ़ेंगे, उसका एडवांस वर्जन तक भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए इसको हम डिलीट कर देते हैं और नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ बढ़। अगला ऑप्शन है इसमें मीडिया। अब देखिए मीडिया में यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला है गैलरी। अगर हम गैलरी पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इस साइड जो है आपका राइट साइड में एक गैलरी ओपन हो जाती है।
देखिए जैसे हमने यहाँ पे गैलरी पे क्लिक किया हुआ है तो यहाँ पे देखिए गैलरी कुछ ओपन हो गई है राइट साइड में। यहाँ से ये जो गैलरी ओपन हुई है एरो की कैटेगरी की है। अगर आपको इसका दूसरा कोई कैटेगरी लेना है तो यहाँ से आप दूसरी कोई कैटेगरी ले सकते हो। अगर आपको बुलेट टाइप में कैटेगरी लेनी है तो आप बुलेट टाइप में कैटेगरी ले सकते हो। आप डायग्राम से रिलेटेड कोई कैटेगरी लेना चाहते हो तो आप डायग्राम ले सकते हो। तो इसमें तमाम तरीके की गैलरी आपको मिल जाती है जिसका यूज अपने राइटर में कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट अगले ऑप्शंस की तरफ बढ़ते हैं। उसी मीडिया में अगला ऑप्शन है स्कैन। तो स्कैन का जो काम होगा वो किस लिए होगा, मान लीजिए अगर आपका स्कैनर लगा हुआ होता है तो उस स्कैनर से आप क्या करना चाहते हो, कोई डॉक्यूमेंट लेके आना चाहते हो। जैसे मान लीजिए ये मेरा प्रिंटर यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है, स्कैनर जिसमें है मेरा। तो अगर मैं चाहता हूँ कि प्रिंटर मेरा कनेक्ट करके उसमें जो भी मैं स्कैन करने के लिए रखा हूँ वहाँ से स्कैन करके अपने इस राइटर में लाऊं, तो यहाँ से हम उसको ला सकते हैं, इंपोर्ट करा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शंस की तरफ हम लोग फिर से बढ़ते हैं। तो अगला ऑप्शन इसमें है हमारा इंसर्ट में ऑडियो और वीडियो, यानी आप अपने राइटर में अगर चाहते हो ऑडियो और वीडियो भी इंसर्ट करना तो भी आप आसानी से इंसर्ट कर सकते हो। तो ऑडियो और वीडियो इंसर्ट करने के लिए आपको जाना होगा इंसर्ट पे, मीडिया पे, और यहाँ पे जाओगे आप ऑडियो और वीडियो पे। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पूछेगा कि लोकेशन दीजिए जहाँ से आप ऑडियो और वीडियो को लेना चाहते हो। तो मैं आप यहाँ पे जाओगे लोकेशन पे और जहाँ पे आप ऑडियो और वीडियो रखे रहोगे उसको सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से ओपन पे क्लिक करना। जैसे आप ओपन पे क्लिक करोगे अभी आपके सामने एक वीडियो की फाइल आ जाएगी। देखिए हमारे सामने एक वीडियो की फाइल आई है, ये इतनी बड़ी है कि आपको दिख ही नहीं रही होगी, तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने एक वीडियो को इंसर्ट कर लिया हुआ है। अगर आप इसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ कंट्रोल दिया गया है। ये मेरी वीडियो इंसर्ट हो गई है। वीडियो के नीचे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये कुछ कंट्रोल दिया गया है वीडियो का। इस कंट्रोल के बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे है वीडियो को अगर आपको प्ले करना है तो इस पर आप क्लिक कर दोगे। जैसे इस पर क्लिक करोगे, देखा आपने, देखा आपने कि कैसे मैंने जैसे वीडियो को प्ले किया है तो यहाँ पे ये Libre Office Writer में आपकी वीडियो क्या हो गई, प्ले हो गई। यहाँ से आप वीडियो को पॉज कर सकते हो, यहाँ से वीडियो को स्टॉप कर सकते हो, ठीक है। तो ये वीडियो की कुछ सेटिंग है। यहाँ से आप वॉल्यूम यानी इसको म्यूट वगैरह भी कर सकते हो, वॉल्यूम को कम ज़्यादा भी यहाँ से मैनेज कर सकते हो। अगले वीडियो में यानी अगले ऑप्शंस के बारे में बात करेंगे जो इंसर्ट का अगला ऑप्शंस बचा हुआ है। तो अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए कि जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।